इधर है ही कुछ नहीं, म्यूनसिपैलिटी है, काम कुछ नहीं है। हॉस्पिटल की बिल्डिंग भी देख लीजिए, जो congress ने सत्तर साल में बनाया इन्होंने दस साल में बेचने का काम किया। आज लोग अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं। आज कोई भी रामगढ़ में स्टेडियम नहीं है बच्चों के लिए। क्या सरकार की ड्यूटी नहीं बनती थी? इन्होंने जुमलों के अलावा लोगों को कुछ नहीं दिया। इनको पूछो कि आपने खुद इधर टोल प्लाजा बनाया और खुद ही उठा लिया, तो जो पाँच साल का लोगों से पैसा वसूल किया वो कहाँ है? आज बताए ना bjp वाले इन्होंने क्या किया है, सरकार ने क्या पॉलिसी बनाई है इन लोगों के लिए। इन लोगों को तो महीना महीना ट्रांसफार्मर नहीं मिलता, जब बरसात में तो ट्रांसफार्मर जल जाता है। हमारी नौकरियां और हमारे, अ, ज़मीनें ये, अ, सेफ रहनी चाहिए, ये बाहर से आकर नहीं ले सकता, ये यूपी बिहार का आकर नहीं लेने देंगे। मोदी साहब का जो नारा है ना, घर में नल होगा नल में जल होगा, पूछिए ना कहाँ जल है कहाँ नल है। और पचा-, पचास प्लस का नारा कहाँ से लेंगे? ये अपने एमपी नहीं श्रीनगर दे सके तो एमएलए कहाँ से लेंगे? क्या पुंछ रजौरी में ये bjp का एमपी था? इन्होंने तो बैट वाले की सपोर्ट किया पुंछ रजौरी। अब लोग परिवर्तन चाहते हैं, अगर परिवर्तन हुआ तो जिस तरह मैंने samba में काम किए हैं वही सा-, काम रामगढ़ में हो गए। हमारी ये कोशिश होगी कि बॉर्डर के लोगों को स्पेशल रिक्रूटमेंट इनके लिए हो, ताकि यही लोग हैं जिन्होंने बॉर्डर को सेफ रखा है।
क्या आप अपने बिजनेस के लिए वेबसाइट बनाना चाहते हैं लेकिन कंफ्यूज्ड हैं कि आपको रिलायबल गाइडेंस कहां से मिले? हाय, मेरा नाम है डॉक्टर ताहिर रफाई, मैं फाउंडर और सीईओ हूं टीआर टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस का। हम पिछले सात सालों से वेबसाइट डिज़ाइन और डिजिटल मार्केटिंग की सर्विसेज हमारे कस्टमर्स को दे रहे हैं। अभी तक हमने पंद्रह सौ से ज़्यादा बिजनेस ओनर्स को, अ, उनकी वेबसाइट बनाने में हेल्प की है। तो चाहे आपको कस्टम वेबसाइट बनानी हो, ई कॉमर्स वेबसाइट बनानी हो, पोर्टफोलियो वेबसाइट बनानी हो या कोई भी किस्म की डायनामिक वेबसाइट बनानी हो, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी फिजिकल प्रेजेंस ऑफिसेज की जम्मू में भी है और श्रीनगर में भी है। हमें कांटेक्ट करने के लिए आप हमारे जो हेल्पलाइन नंबर्स हैं उन पर कॉल कर सकते हैं।
इस समय हमारे साथ पूर्व मंत्री Yash Paul Kundal जी बात करने के लिए मौजूद हैं। election का दौर चल रहा है, जगह जगह पर ये प्रचार करने जा रहे हैं। किन मुद्दों को लेकर सर इस बार, अ, जनता के बीच जा रहे हैं, क्योंकि लोगों के मुद्दे अहम हैं।
देखिए, लोगों के अत-, मैं कहता हूँ अनलिमिटेड मुद्दे हैं, जितने उभारे जाएं वो कम हैं। आज लोग अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं। दो हज़ार चौदह से पहले इन्होंने कहा कि हर साल दो करोड़ नौकरियां देंगे, इन्होंने कहा भ्रष्टाचार दूर होगा, इन्होंने कहा कि हम, अ, महंगाई को कंट्रोल करेंगे, लेकिन आज सब उल्ट साबित हो रहा है और इसमें कोई दो राय नहीं कि आज सब जुमला साबित हो रहा है। तो मेरे, मैं ये कहूँगा कि आप देख लीजिए, इन्होंने कहा कि हर साल दो करोड़ नौकरियां देंगे, आज वो कहाँ है? इन्होंने कहा काला धन हम लाएंगे, लोगों के खाते में पंद्रह पंद्रह लाख रुपया डालेंगे, आज वो कहाँ है?
इन्होंने कहा कि महंगाई की बहुत मार है लोगों के ऊपर। जब चार सौ रुपये का सिलेंडर था बहुत महंगा लगता था, मेरी बहन स्मृति ईरानी धरने देती थी, लेकिन आज कोई बोल नहीं रहा है। रही बात मेरा लोकल जो ये एरिया रामगढ़ है, रामगढ़ का पोजीशन देख लीजिए आप। मैं सोचता हूँ कि गलियों के बीच में हालत देखना, इनके जो लोगों जो बिलो पावर्टी लाइन उन लोगों की हालत देखना, और इसी के साथ जो रामबाग हॉस्पिटल है इसका हालत देखना। इन्होंने तीन साल डिग्री कॉलेज रामगढ़ का सेक्शन हुआ है, आज वो कहीं बिल्डिंग नहीं बनी है। इन लीडरों ने इशू बना दिया है, कोई कहता उधर बढ़ना है, कोई कहता उधर बढ़ना है। इन लोगों को कोई सुविधा नहीं दे रहे हैं। रही बात मेरा ये वो एरिया है जहां हमारे नौजवान सुबह उठकर दौड़ लगाते थे, फौज में जाते थे, आज अग्निवीर बना दिया है। ये लोग कहाँ जाएंगे? उसके बाद किसानों को पिछले दिन बरसात में देखा कि इन बेचारों को बिजली नहीं है, इनके जो स्मार्ट मीटर लगाए जा रहे हैं, इनको इतना इतना बिल आ रहा है। आज कोई भी रामगढ़ में स्टेडियम नहीं है बच्चों के लिए। क्या सरकार की ड्यूटी नहीं बनती थी कि जगह हायर की जाए? जगह अगर इतने इतने प्रोजेक्ट लगाकर सरकार ले सकती है तो क्या नौजवानों को खेलने के लिए जगह नहीं बना सकते? क्यों ये चाहते ही नहीं है कि नौजवानों के लिए खेलें, नौजवानों का भविष्य जो है उज्जवल हो। ये जो लोग हैं, चिट्टा 2014 के बाद आया, शराब घर घर में दे रहे हैं, तो नौजवानों को इन्होंने बिगाड़ कर रख दिया। मैं ये बताऊं, इन्होंने हमारा समाज पोल्यूटर कर दिया है। मेरी ये प्रायोरिटी होगी कि अगर ये लोग हमें मतदान देते हैं, वोट देते हैं, सबसे पहले रामगढ़ टाउन के लिए देखा जाएगा, रामगढ़ का जो हॉस्पिटल की बिल्डिंग को देखा जाएगा, रामगढ़ का जो लोग हैं हमारे यूथ, इनके फ्यूचर को देखा जाएगा। जो DailyWagers हैं उनको पक्का को फारूक साहब ने भी कहा कि अगर हम आते हैं तो DailyWagers को पक्का करने की कोशिश करेंगे। और इसी के साथ साथ आ, एक तकरीबन 80 लाख समथिंग वीकेंट पोस्ट पड़ी है jammukashmir में, वो फिलअप करने की कोशिश करेंगे। और किसानों के जो लोग कहा था इन्होंने दुगनी आमदनी 2022 तक हो जाएगी। आए किसान पूछते हैं आपका 50 केजी का वो हैल होता था, हमारा खाद होता था, वो 45 हो गया और उसमें एक नैनो बोतल डाल दी है इनको ज़बरदस्ती 270 रुपये से। तो मैं ओवरऑल ये कहूँगा नौजवान परेशान है, हमारे किसान परेशान है, हमारा दुकानदार भाई परेशान है। तो इन्होंने जुमलों के अलावा लोगों को कुछ नहीं दिया। हमारी स्टेट चली गई, हमारा रेता बजरी चला गया, तो रोडों पे गैर कानूनी टोल टोल टैक्स लगा दिए। इनको पूछो कि आपने खुद ही टोल प्लाजा बनाया और खुद ही उठा लिया, तो जो पाँच साल का लोगों से पैसा वसूल किया वो कहाँ है? पहले हम गाड़ी लेते थे आठ दस हज़ार से नंबर लग जाता था, आज दस परसेंट नंबर के जा रहा है। अगर दस लाख की गाड़ी है तो एक लाख रुपया तो नंबर लगाने के लिए आ रहा है। तो मैं ये कहूँगा रोज़गार रहा नहीं, लेकिन महंगाई जो है वो आसमान को छू रही है। हमारी बहनों माताओं के लिए रसोई चलाना बड़ा मुश्किल हो गया है। तो आज बताए ना bjp वाले इन्होंने क्या किया है। रही बात मिलिटेंसी की ख़त्म करने की, आज जगह जगह मिलिटेंस है, आए दिन वो दिन ही नहीं होता जिस दिन कोई काउंटर इनमें वो आपस में इनकाउंटर नहीं होता। तो इबर इवन दो के हमारे जेपे यामेल में, रतनपुर सराड़े में, कठुआ में, बनी में, उधमपुर में, लाटी धून में, सुंजुआ में कितने काउंटर हो रहे हैं, पुंछ रजौरी में। और मैं ये कहूँगा कि सबसे ज़्यादा इन लोगों के टाइम में करा ये आ रहे हैं और लो, मासूम लोगों को मार रहे हैं और मिलिटेंसी जो है वो बढ़ रही है। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि अपने टाइम में जिन लोगों को ये कहते थे देशद्रोही हैं, ये लोग स्टोन पेल्टर्स को सपोर्ट करते हैं, ये लोग मिलिटेंसी को सपोर्ट करते हैं, तो इन्हीं ने सपोर्ट देकर उनका चीफ मिनिस्टर बनाए। पहले महबूबा मुफ्ती साहब को बनाया, फिर उनकी बेटी महबूबा मुफ्ती को बनाया, फिर इन बुखारी पे भी ट्रायल किया, लोन पे भी ट्रायल किया, अब इंजीनियर रशीद को जेल से बाहर निकाला है, उस पर ट्रायल कर रहे हैं। भाई जो तुम करें वो अच्छा है, जो दूसरा करे वो आ, बुरा है। ये लोग कहते थे 2014 के पहले कि जितनी करप्शन हुई है, ये इस करप्शन करने वालों को हम जेल में डालेंगे, जो इनसे मिल जाते हैं वो साफ़ सुथरे हो जाते हैं, जो इनकी इनके खिलाफ बोलते हैं उनके पीछे सी सीबीआई रखी है, ईडी रखी है, दूसरी चीज़ें रखी हैं। और आपने देखा होगा कि वो जो हमारे किसान पंजाब और हरियाणा के वो खालिस्तानी हो गए। जब कोई मुसलमान भाई कर बात करता है वो पाकिस्तानी हो जाता है, और जब कोई दूसरा भाई बात करता है वो अलगाववादी हो जाता है, वो एंटी नेशनल हो जाता है। तो क्या यही लोग देश भक्त हैं? इनको
सवाल सवाल रहेगा कि congress के मैनिफेस्टो में देखा जाए तो धारा 370 स्टेटहुड वापस लेने की मांग की है, मगर वहीं अगर पूर्व मंत्री मन्याल जी से हमने बात करी तो उन्होंने कहा कि तीन सौ सत्तर अब गंगा गई हड्डियां हैं, वो वापस नहीं आएगा। आप कैसे देखते हैं?
देखिए, मैं 370 से मेरा कोई लेना देना नहीं है। मैं ये कहता हूँ कि हमारी तीन सौ इकहत्तर जहाँ पे लग जाए, हमारी जगह और नौकरी हमारे नौजवानों के महफूज होनी चाहिए। महाराजा हरि सिंह ने उन्नीस सौ सताई में हमें रियासत बसिंदा दिया, पीआरसी परमानेंट रेजिडेंस सर्टिफिकेट, जिसको हम स्टेट सब्जेक्ट कहते हैं, वो हम उन्नीस सौ सताई में दे दिया कि बाहर से, यूपी बिहार से या अदर पार्ट से लोग इधर ना आएंगे और ना ही इधर ज़मीन ले सकेंगे। लेकिन आज डोमिसाइल बनाकर जो आईएएस, आईपीएस, आईआरएस लोग जो है वो उनके बच्चे भी इधर रहेंगे, और ख़ासकर जो नौकरियां करने के लिए इंडस्ट्री में लोग लगे हैं वो भी डोमिसाइल के लिए अप्लाई किया है। और और ये बड़ी कम ज़मीन है हमारे, खासकर कठुआ से लेकर उधमपुर तक, अगर इन लोगों के बच्चे ही जहाँ नौकरियां करेंगे तो हमारे बच्चे कहाँ जाएंगे, हमारे लोग कहाँ जाएंगे। तो मैं ये कहूँगा कि हमारी नौकरियाँ और हमारे ज़मीनें ये सेफ रहनी चाहिए, ये बाहर से आकर नहीं ले सकता, ये यूपी बिहार का आकर नहीं लेने देंगे। तीन सौ इकहत्तर ही होगा।
तो वो इम्प्लीमेंट कराएं।
रामगढ़ बात करें, रामगढ़ कॉन्स्टिट्यूएंसी की, ये बॉर्डर का इलाका है और यहाँ पर देखा जाए तो युवा नशे की ओर ज़्यादा जा रहा है, उसको किस तरह से देखते हैं और congress किस तरह से इसका हल करेगी?
देखिए, ये सरकार की पॉलिसी है। मैं सच्ची बात बताऊं, युवाओं को नशे की ओर लेना है या युवाओं का भविष्य जो है उनका ब्राइट करना है, तो मैं कहता हूँ पॉलिसी कोई नहीं है सरकार के पास। मैं वही कह रहा हूँ, कोई स्टेडियम नहीं है, सुबह जाएं बच्चे, कोई नेट लगाए, कोई क्रिकेट खेले, कोई अपने दौड़ लगाए, वो है ही कोई नहीं। और उसके बाद इन्होंने क्या बॉर्डर के लोगों को कोई स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव के लिए सोचा है? क्या पहले हर पाँच साल के बाद में इधर स्पेशल रिक्रूटमेंट होती थी? आपको याद होगा कि जब गुरबीन जगत हुआ करते थे, जाट एक डीजीपी हुआ करते थे, स्पेशल रिक्रूटमेंट करते थे, छः फुट जवान होता था उसको ऑन स्पॉट ऑर्डर देते थे। क्या वो आए तक हुआ उसके बाद? मैं कहता हूं कि हमारी ये कोशिश होगी कि बॉर्डर के लोगों को स्पेशल रिक्रूटमेंट इनके लिए हो, ताकि यही लोग हैं जिन्होंने बॉर्डर को सेफ रखा है, यही लोग हैं जो उनके मुकाबला करते हैं, यही लोग हैं कि जिसकी वजह से जो ऊपर लोग बैठे हैं वो सेफ है। तो क्या इनकी ओर तवज्जो नहीं देना चाहिए? तो मैं ये कहता हूँ, ये हमारा ये वो इलाका है जहाँ पर राशन ये पैदा करते हैं और बड़े बड़े जो शहरों वाले वो खाते हैं, दूध ये पैदा करते हैं लेकिन सुबह पाँच बजे उनके दरवाजे पर चला जाता है। तो क्या इन लोगों को सुविधा नहीं होनी चाहिए? सरकार ने क्या पॉलिसी बनाई है इन लोगों के लिए? इन लोगों को तो महीना महीना ट्रांसफार्मर नहीं मिलता, जब बरसात में तो ट्रांसफार्मर जल जाता है। इन लोगों को ज़मीनों की वो सब्सिडी, वो हैल और खाद की नहीं मिले। तो मैं ये कहूँगा ओवरऑल ये लोग आज महसूस कर रहे हैं कि हमारे साथ धोखा हुआ। इन लोगों ने तीन बार एमपी जिता कर भेजा है भारतीय जनता पार्टी का, उसका फंड्स कहाँ है कि उ, उन, उन्होंने क्या पॉलिसियाँ सोची हैं इन लोगों के लिए, क्या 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 करने जा, जा रहे हैं इन बच्चों के फ्यूचर के लिए? They can't do anything. तो इसलिए ये लोग समझ गए हैं, अब लोग परिवर्तन चाहते हैं। अगर परिवर्तन हुआ तो जिस तरह मैंने samba में काम किए हैं वही काम रामगढ़ में हो गए। हज़ारों की तादाद में टीचर अपॉइंट किए हैं, जो जो samba में चाहिए था वो कर दिया है। आज ये लोग, आप इनके घरों में जाना, बीस फुट का तो पानी पीते हैं। मैं कहता हूँ नाइन्टी परसेंट तो हमारे इनको कैंसर, ब्लड कैंसर और किडनियाँ खराब होने की संभावना है। तो इनके लिए हम ट्यूबवेल का बंदोबस्त करेंगे। घर घर में जो मोदी साहब का जो नारा है ना, घर में नल होगा, नल में जल होगा, पूछिए ना कहाँ जल है कहाँ नल है। मैं कहता हूँ मोर देन एटी परसेंट लोग अपने अपने घरों में पानी पीते हैं, दूसरा पानी तो मिल नहीं रहा है। आज जो हमारे साइंटिफिक तरीके से जो डॉक्टर लोग हैं वो कहते हैं कम से कम एक हज़ार फीट जो पानी गहरा है वो लोगों को दिया जाए। What is the policy of the government, क्या इनके लिए है? तो जो जो मैं, मैं सोच रहा हूँ वो लोगों को करके दिखाएंगे।
पचास प्लस दावा कर रही है भाजपा सरकार, मुख्यमंत्री अपना होगा jammu kashmir.
भाई जब इन्होंने इतने इतने जुमले सुनाए, जब इन्होंने कहा काला धन आएगा विदेशों से जो रखा है वो नहीं आया, जब इन्होंने कहा दो करोड़ हर साल नौकरियां देंगे वो नहीं हुआ, जब इन्होंने कहा था दो हज़ार बाईस तक किसानों की इनकम दोगुनी होगी वो नहीं हुई।
आज तो इनको देख ही कोई नहीं रहा है, ये तो ऐसे पैसों के बलबूते से चल चल रहे हैं। मैं ये कहूँगा दस और पंद्रह के ज़्यादा इनके एमएलए नहीं आएंगे और पचास प्लस का नारा कहाँ से लेंगे? ये अपने एमपी नहीं श्रीनगर दे सके तो एमएलए कहाँ से लेंगे? क्या पुंछ रजौरी में ये bjp का एमपी था? इन्होंने तो बैट वाले की सपोर्ट किया पुंछ रजौरी। अब बैट वाले को आगे करके वोट तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, क्या लोग नहीं जानते क्या हो रहा है? तो मैं कहता हूं आप इन लोगों को ये मत समझना कि नहीं जा, वो एक वक्त था इनके बहावे में आगे, अब लोग bjp की बातों में नहीं आने वाले हैं, क्योंकि इन्होंने अपने बच्चों का फ्यूचर बनाना है। जो चिट्टा और ये दूसरे मटेरियल इस्तेमाल कर रहे हैं, जो मैं समझता हूँ कि ये ये समाज जो किस किसकी ओर जा रहा है। तो अगर हमें अपने सबसे पहले इधर सेफ्टी एंड सिक्योरिटी चाहिए, सबसे पहले हमारे बच्चों का फ्यूचर चाहिए, सबसे पहले जो हमारा इस इलाके का जो है वो फ्यूचर चाहिए। तो इनको ये पता है वाहिद और वाहिद नेशनल कॉन्फ्रेंस की गवर्नमेंट बनेगी और यही लोग इनका फ्यूचर संभाल सकते हैं।
अगर Yash Paul Kundal यहाँ पर रामगढ़ विधानसभा में जीत कर आते हैं तो क्या कुछ मुद्दे रहेंगे? क्योंकि अहम मुद्दा जब हम लोगों से पूछने गए थे तो लोगों ने एक राशन कार्ड और बिजली का अहम मुद्दा बताया जो कि उनके पास नहीं बन पा रहे हैं, और उसके लिए आपका क्या कहना है?
देखिए, नए राशन कार्ड भी बनेंगे, स्मार्ट मीटर का ये दौर ख़त्म होगा और हम बिजली को प्राइवेट नहीं होने देंगे, जो गवर्नमेंट ये चाहती है कि बिजली प्राइवेट करेंगे। और मेरा जो ये है, एक तो रामगढ़ जो हमारा टाउन है, इसकी खूबसूरती के लिए कोई प्रोजेक्ट बनाया जाए। जैसे मैंने samba में था, तरतालीस करोड़ रुपये आया था samba की म्यूनसिपैलिटी को स्मार्ट बनाने के लिए। तो कोशिश करेंगे एक रामगढ़ के लिए भी प्रोजेक्ट बनाएंगे। और इसी के साथ साथ मैंने देखता हूँ आते जाते कोई बाथरूम नहीं है। ये एक म्यूनसिपैलिटी है, अगर हमारी माता बहना बाहर से आती है बाथरूम जाना तो कहाँ जाना है? क्या सरकार की ये नहीं है? मेरे samba में ये जगह मैंने पांच बाथरूम बनाया, पाँच, छब्बीस लाख के, तो इधर है ही कुछ नहीं। म्यूनसिपैलिटी है, काम कुछ नहीं है। हॉस्पिटल की बिल्डिंग देख लीजिए। तो कोशिश करेंगे कि स्मार्ट मीटर को जो है ये ख़त्म करेंगे। ग्यारह साल हो गया लोगों के वो राशन कार्ड बने हुए, और देखिए क्या है, एक घर का फौजी चला जाता है, चार भाई बहन होते हैं, वो उनके जो ओल्ड एज पेंशन जहाँ उनको पेंशन लगी वो काट दी जाती है, नहीं आपका फौजी है आपको पेंशन नहीं देनी है। ये तो हालात है। आपको याद होगा जब हमारे लोग फौज में जाते थे तो जब वो घर आते थे, जब फौज की डेथ हो जाती तो पेंशन बंद हो जाती थी। लेकिन इंदिरा गांधी ने कहा ये नहीं, उसके बाद इनकी पत्नी भी है, इनके बच्चे भी हैं, फिर उन्होंने कहा फैमिली पेंशन तब स्टार्ट हुई है। तो ये ऐसे ही बातें करते हैं। आपको याद होगा जब उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान से बाहर हुई, बांग्लादेश को आज़ाद की, अलग किया और पाकिस्तान की नब्बे हज़ार फोर्स को हमने गिरफ्तार किया, वो कौन था? congress थी। जो आज इंफ्रास्ट्रक्चर हिंदुस्तान में डेवलप हुआ है, आईआईटी, आईआईएम, मेडिकल कॉलेज या दूसरे पांच मेडिकल कॉलेज, जब गुलाम नबी आज़ाद चीफ मिनिस्टर थे congress के, पांच मेडिकल तब दिए थे। हमारा सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल तब दिया था। राजीव गांधी जो हॉस्पिटल है हमारा।
वो तब दिया था। ये आज कहते हैं हमने किया है, जो congress ने सत्तर साल में बनाया, इन्होंने दस साल में बेचने का काम किया।
तो ये थे हमारे साथ पूर्व मंत्री Yash Paul Kundal जी, जो कि कह रहे हैं कि रामगढ़ की जो भी लोगों की समस्या होंगी वो हम हल करेंगे। ohn24 के लिए लक्ष्मण शर्मा।